Hello friends, myself dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज बात करते हैं एक प्रॉब्लम, क्या डीएनएस प्रॉब्लम से हमारे को ear में प्रॉब्लम हो सकती है, that means effect of DNS on the ear. दोस्तों बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक ENT से रिलेटेड उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों बहुत बार हमारे पास पेशेंट आता है, पेशेंट आके कहता है सर मेरे को फला डॉक्टर ने ये बोला, या मेरे को डीएनएस भी है और ear में भी प्रॉब्लम है, या ये जो मेरी डीएनएस की प्रॉब्लम जो है वो मेरे क्या ear में भी प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों यस, दोस्तों इससे पहले हमें क्या है, थोड़ा हमें हमारी जो है आंतरिक जो हमारी nose है और ear की जो है स्ट्रक्चर है उसको समझना होगा। दोस्तों हमारा जो nose है वो जो हम ब्रीदिंग का एक ऑर्गन है, जो हमारा ओपन नोस्ट्रिल से आगे ओपन हो रहा है, नाक के पीछे एक नेजोफेरिंग्स में यानी हमारे थ्रोट में जाके ओपन होता है। दोस्तों वहीं पे जो हमारा नाक के पीछे का हिस्सा है वहीं पे हमारे कान की ओपनिंग भी होती है। जो हमारा कान बाहर ओपन है, ये एक अंदर जो है एक ट्यूब है, तो वो ट्यूब जो है जिसको हम यूस्टेकियन ट्यूब बोलते हैं, वो ट्यूब जो है वो हमारे इस कान को थ्रोट से जो है वो कनेक्ट करती है। सो, जब हम ब्रीदिंग करते हैं तो कुछ partial amount of air ten percent around वो हमारे उस ट्यूब के थ्रू हमारे ear में जाती है, यूस्टेकियन ट्यूब के थ्रू। और हमारा मिडिल ear के अंदर एक वेंटिलेशन सिस्टम होता है, वो वेंटिलेटेड वेंटिलेशन सिस्टम होना चाहिए। आपने देखा होगा दोस्तों बहुत बार हम फ़्लाइट में जाते हैं, बहुत बार जो है वो स्कूबा डाइविंग करते हैं, या कई बार क्या है जुकाम लगते ही बच्चों में कान में दर्द हो जाता है। ऐसा क्यों है? वो इसलिए है दोस्तों, वो हमारे जो ear के अंदर जो हमारा प्रेशर है, क्योंकि वो ट्यूब के अंदर जो हमारी यूस्टेकियन ट्यूब जो एयर को कान के अंदर लेके जाती है, उसमें ब्लॉकेज के कारण जो है वो कान का जो पर्दा है उसके पीछे जो है वो बहुत बार क्या है निगेटिव प्रेशर के कारण जो है वो कंटिन्यू निगेटिव प्रेशर रहता है, तो उसमें क्या है फ्लूइड एक्यूमुलेट हो जाता है, पानी इकट्ठा हो जाता है, पर्दे में सूजन आ जाती है। सो nose की प्रॉब्लम के कारण हमारे ear में भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। सो डेफिनेटली क्या होता है कि जो हमारा nose की, हमारे बहुत सारे दोस्तों ऐसे पेशेंट हैं, अगर आपको डीएनएस है, हमारे को एलर्जी है, हमारे को साइनस की प्रॉब्लम है, तो धीरे धीरे स्नेह स्नेह हमारे ear में भी अफेक्ट होता है। इसलिए आपको ये एडवाइस है कि आपको ये ज्ञात रहे कि अगर आपको क्रॉनिक एलर्जी है, आपको लंबे समय से एलर्जी का ट्रीटमेंट है, तो आपको अपने सर्जन से, ENT सर्जन से जब आप दिखाते हैं, अमूमन वैसे मोस्टली ENT सर्जन्स जो हैं वो पूरा कंप्लीट चेकअप करते हैं, लेकिन आपका भी ये दायित्व है कि आपको अपना ear भी चेक कराना चाहिए। डॉक्टर को ये बोलना चाहिए कि मेरा जो है ear भी चेक करो, हमारा ear ड्रम की स्टेटस क्या है वो भी हमें चेक कराना चाहिए, और अमूमन हमें क्या है कि साल में एक बार अपना ऑडियोमेट्री टेस्ट भी कराना चाहिए, जिससे ऐसे हमें पता रहे कि हमारी एलर्जी के कारण हमारा जो कान का पर्दा है वो तो अफेक्ट नहीं हो रहा। दोस्तों, बहुत बार क्या होता है कि थिंग्स आर नॉट विजिबल, वो हमें दिखती नहीं है। आप सालों जो एलर्जी का जो ट्रीटमेंट आपका चल रहा है उसी दौरान जो है हमारे डीएनएस के कारण है, नेजल मास के कारण है, पॉलिप के कारण है, साइनस प्रॉब्लम के कारण हमारा पर्दा बिल्कुल चिपक जाता है एंड वो इतना स्नेह स्नेह और क्रोनिक होता है कि आपको पता भी नहीं लगता। बहुत बार आपको इतना ही पता लगेगा कि मेरे को थोड़ा सा कम सुनाई देता है। सो ये वो लक्षण है, कम सुनाई देना, धीरे धीरे उस कम सुनाई बहरेपन का बढ़ना, या आपको कान में सही सही आवाज़ आना। इसका मतलब आपकी nose की जो प्रॉब्लम है वो आपको ear को भी अफेक्ट कर रही है। दोस्तों, अमूमन आम आदमी को ये लगता है कि अगर कान के अंदर कोई पस आ रहा है, इन्फेक्शन आ रहा है, मवाद आ रहा है तो ही कान में प्रॉब्लम होती है। ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर कान की जो हम अगर फिजियोलॉजी की बात करते हैं तो जो हमारा पर्दा होता है वो बिल्कुल ऐसे टेंस रहना चाहिए। जो हम बोलते हैं वो सारी आवाज़ उससे टकराती है और उसमें एक वाइब्रेशन क्रिएट होते हैं, जैसे पानी में पत्थर डालने पे कंपन बनते हैं, और वो कंपन ही है जो हमारे को तीन हड्डी और एक नर्व के थ्रू ब्रेन को जाता है। ब्रेन समझता है, अपन बात का जवाब देते हैं। अब उसमें वेंटिलेशन नहीं हो रहा नाक की प्रॉब्लम के कारण, तो कान का पर्दा चिपक जाएगा, वो बिल्कुल सिकुड़ जाएगा और उसमें कंपन नहीं होंगे। कंपन नहीं होंगे तो आपके जो है वो आपको ऊपर आवाज़ नहीं जाएगी, तो हमें डिक्रीज हियरिंग होगा, सुनाई नहीं देगा। एंड दूसरा और एक जो बड़ा लॉस दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जो बहुत बार पेशेंट को जो है वो लाइफ लॉन्ग रिकवरी नहीं कर पाते। जैसे हमारा जो नर्व है जो आवाज़ को दिमाग तक लेके जाती है, उसमें बराबर एक सर्टेन फ्रिक्वेंसी के कंपन जाने चाहिए। जैसे एक पेन है पार्कर कंपनी का या बढ़िया कंपनी का भी, अगर उसको आप रोज़ नहीं चलाएंगे और उसको पाँच साल तक अलमारी में रख देंगे तो वो जाम हो जाएगा। ऐसे ही वो नर्व भी अगर उसमें कंडक्शन नहीं जाएंगे, चाहे वो पर्दे की प्रॉब्लम हो, चाहे वो नाक की प्रॉब्लम के कारण पर्दे में प्रॉब्लम हुई हो, तो आपको धीरे धीरे आपको जो है न्यूरल वीकनेस होगा। और वो न्यूरल वीकनेस दुनिया में ऐसा कोई DOCTOR नहीं है जो उसको रिवाइव कर सकता है। DOCTOR क्या कर सकता है, जो हमारे पर्दा चिपक गया उसको ठीक कर सकता है। सो दोस्तों, ये वो इन्फॉर्मेशन है जो आपके लिए बहुत उपयोगी है। अगर आपको nose के अंदर प्रॉब्लम है तो हमें जो है वो आ, हमारे कान के अंदर भी प्रॉब्लम हो सकती है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि nose की प्रॉब्लम कान को अफेक्ट करती है। सो दोस्तों, I think this information is really useful for you and हम अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे जिसमें बात करेंगे कि क्या मुझे अगर कान में और nose में दोनों में प्रॉब्लम है तो क्या मुझे नाक का ऑपरेशन पहले कराना ज़रूरी है या मेरे को जो है वो कान का ऑपरेशन मैं करा सकता हूँ। दोस्तों, अगले वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। उसके जाते जाते अब यूट्यूब चैनल एंड बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलिए, जिससे अनेक ऐसे उपयोगी जागरूक ENT से रिलेटेड वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.